Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज का जो वीडियो है वो है ये blue eye makeup look, blue smoky eye. अब Party makeup look भी इसे कह सकते हैं, जब चाहे आप इसे क्रिएट करना चाहें आप कर सकते हैं। बट मेनली मैंने यहाँ पे ब्लू Smokey eye किया है, dark blue smoky eye. I hope आपको अच्छा लगेगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो में बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर देख लेते हैं कि मैंने ये makeup look कैसे क्रिएट किया है। तो यहाँ सबसे पहले जो बेसिक स्टेप्स हैं आपको स्किन केयर के वो ज़रूर फॉलो करने हैं एवरी टाइम जब भी आप मेकअप करते हैं। तो यहाँ मैं टोनर अप्लाई कर रही हूँ। तो ये जो है बायोटिक का टोनर है, bio honey water pore tightening toner है with Himalayan water for all skin types. और बायोटिक का ये है, ये आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, ये स्प्रे बॉटल में नहीं आता तो इसीलिए मैं इसे with the help of cotton लगा रही हूँ। इसकी कॉस्ट है वन सेवेंटी फाइव रुपीज़। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए लिया है बायोटिक का ही बायो सैंडलवुड एडवांस आयुर्वेदा, इसमें फिफ्टी एस पी एफ है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे प्राइमर ले रही हूँ। तो प्राइमर के लिए मैंने यहाँ पे आज यूज़ किया है ब्लू हेवन का primer, flawless makeup base primer, fills pores and fine lines. तो काफ़ी अच्छा प्राइमर है ये। इसकी जो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी मैं इन प्रोडक्ट्स का, ये काफ़ी मुझे थोड़ा कॉस्ट इफेक्टिव डिस्काउंट पे मिला है। नेक्स्ट मैं यहाँ फाउंडेशन के लिए यूज़ कर रही हूँ लैक्मे की invisible finish foundation S P F eight. ये भी मैंने अभी ऑनलाइन ही मंगवाई है। तो काफ़ी मुझे डिस्काउंट मिला है इन प्रोडक्ट्स पे। तो with the help of beauty blender मैं ब्लेंड कर लूँगी अपने इस फाउंडेशन को। नेक्स्ट मैं यहाँ पे एन वाई बे का कंसीलर ले रही हूँ। अगेन मैं कंसील करूँगी अपने अंडर आई एरिया को, अपने जहाँ पे भी आपको थोड़े से डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है। और आज पता नहीं क्यों मुझे वीडियो बनाते टाइम बहुत ज़्यादा लाइट की प्रॉब्लम हो रही थी, कई बार लाइट फोकस कर रही थी, कई बार नहीं कर रही थी। अगेन मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से जो है अपना कंसीलर है उसे अच्छे से जो है वो ब्लेंड कर लूँगी। नेक्स्ट मैंने यहाँ ब्लू हेवन का ही ये जो है आपका कॉम्पैक्ट पाउडर लिया है। ये भी काफ़ी काफ़ी अच्छा कॉम्पैक्ट पाउडर है। आ, ये मैंने अभी ऑनलाइन ही मंगाया है। Long wear non sticky with sunscreen matte effect compact powder. Blue Heaven के प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। नेक्स्ट मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का ले रही हूँ अपना आईब्रो डिफाइनर, और इसका रिव्यू मैंने ऑलरेडी चैनल पे किया है, काफ़ी अच्छा है ये। मेरी आईब्रोज़ ब्लैक कलर की हैं तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ये। तो अपने आईब्रोज़ को मैं अच्छे से डिफ़ाइन कर लूँगी। तो मैंने इसका मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, और जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने आज यहाँ यूज़ किए हैं, जिन जिन का लिंक मेरे पास होगा तो मैं डाल दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद मैं स्पूली की हेल्प से अपनी आईब्रोज़ को कॉम्ब कर लूँगी।
तो आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से मेरी आईब्रोज़ डिफाइन हुई हैं। नेक्स्ट यहाँ मैंने सेलो टेप लगा ली है। अगेन मुझसे वैसे मेकअप नहीं होता है और मैंने यहाँ पे काजल लिया है और काजल मैं अपने अपर वाटर लाइन और लोअर वाटर लाइन पे अच्छे से जो है सबसे पहले मैंने यहाँ पे काजल ही लगाया है। सॉरी, अभी अपर वाटर लाइन पे लगाया है। नेक्स्ट मेरा यहाँ पे जो न्यूड पैलेट है स्विस ब्यूटी का, उससे मैंने एक अपनी स्किन टोन से एक शेड डार्कर लिया है और एक ब्रश की हेल्प से मैं अच्छे से अपनी क्रीज लाइन को बिल्ड करूँगी। और अगेन मैंने यहाँ पे लिया है क्योंकि ब्लू Smokey eye करने वाली हूँ तो मैंने ये एन वाई बे का जो आपका है ब्लू कोहल पेंसिल ली है और ये बहुत ज़्यादा अच्छी है और इतनी ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। और स्मजर की हेल्प से मैं इसे स्मज कर लूँगी। मतलब आपको ब्लेंड कर लेना है इसको कि कहीं पे ज़्यादा कहीं पे लाइट ऐसे ना हो। अच्छे से इसको ब्लेंड कीजिएगा और इसको पूरा टाइम दीजिएगा आप। उसके बाद जो हार्श लाइंस हैं उन्हें मैं क्लीन कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से कर रही हूँ। उसके बाद अगेन मैंने वही वाला कलर लिया है जो मैंने अभी अपने क्रीज़ पे लगाया था, लाइट ब्राउन सा। उससे मैं अगेन से जो है वो हर एक चीज़ को स्मज कर रही हूँ, ब्लेंड कर रही हूँ। फिर से मैंने थोड़ा सा जो है वो अपना एन वाई बे का कोल पेंसिल लगाई थी और उसके बाद फिर से मैंने इसे स्मज किया। तो ये आपको दो से तीन बार करना है जब तक आपको वो लुक ना मिल जाए जो आपको चाहिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे ये विंकी पैलेट लिया है स्विस ब्यूटी का, बहुत अच्छा है। इसमें से मैं ये नेवी ब्लू कलर जो है वो ले रही हूँ। तो इसके बाद अब मैं इसके ऊपर सिर्फ मैंने पुट करना है कलर और कुछ नहीं करना है क्योंकि हम ब्लेंडिंग स्मजिंग सब कुछ ऑलमोस्ट कर चुके हैं टू से थ्री टाइम्स। तो जस्ट मैं कलर पुट करती जा रही हूँ जितना ज़्यादा डार्क कलर मुझे चाहिए और इससे ज़्यादा ईजी Smokey eye मुझे नहीं लगता किसी ने की होगी। बहुत ज़्यादा ईजी Smokey eye है ये, बड़े आराम से आप लोग कर लेंगे। और मैंने अपने लोअर वाटर लाइन पे भी, वाटर लाइन के नीचे भी जो है सेम ब्लू कलर लिया है और उसे मैंने लगा लिया है अच्छे से। तो आप देख सकते हैं कितने ईज़िली जो है ये आई मेकअप हो चुका है। अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मैं सेलो टेप को निकाल रही हूँ और कितने ब्यूटीफुली जो है वो एक क्लीन सा जो है वो आई मेकअप हो गया है। इसलिए मैं जो है
इसीलिए जो मैं है वो हमेशा जो है वो सेलो टेप लगाती हूँ आइज़ पे, ताकि बहुत ईज़िली और एफर्टलेसली जो है अब आपका मेकअप हो जाए। तो यहाँ पे जो है वो आई मेकअप कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट मैंने वही जो न्यूड शेड था वो लिया है, जस्ट मैं क्लीन कर रही हूँ अपने लोअर वाटर लाइन के नीचे। और अब मैं जो है वो काजल लगा रही हूँ अपने लोअर वाटर लाइन पे। आप ये चीज़ स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं। तो मुझे जैसे जैसे याद आता रहता है वैसे वैसे मैं करती रहती हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने जो है वो आई लाइनर लिया है और ये Blue Heaven का है और बहुत ही अच्छा और वाटर प्रूफ है जो आई लाइनर है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगी। इसकी कॉस्ट जो है वो सिर्फ फिफ्टी एट रुपीज़ है। मतलब Blue Heaven के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। नेक्स्ट मैंने हाइलाइटर लिया है, ये मेरा पुराने वाला हाइलाइटर है सी वी सी का लस्चर, मैंने पहले भी आपको बताया था। जस्ट इनर अपने इनर आइज़ को मैंने हाईलाइट किया है, अपनी ब्रो बोन को मैंने हाईलाइट किया है। तो बस जस्ट अप्लाई कर रही हूँ हाईलाइटर। और उसके बाद मैंने यहाँ पे मैक का जो है वो मस्कारा लिया है और अपने आइज़ को मैं अच्छे से जो है वो मस्कारा लगा लूँगी। नेक्स्ट जो है वो मैंने यहाँ पे ये शुगर का जो है वो कॉन्ट्यूरिंग पैलेट लिया है, कॉन्ट्यूरिंग पाउडर है ये। और ये ज़्यादा सबसे, ये सबसे ज़्यादा कॉस्टली मुझे लगा था, three hundred and sixty six rupees का था ये। तो कॉन्ट्यूरिंग करना सीख रही हूँ, I hope एक दिन आ ही जाएगी। तो जस्ट कॉन्टोर कर रही हूँ अपने फेस को। और उसके बाद फिर से जो है मैंने वो यहाँ पे कंसीलर लगाया है अपने नोज़ पे। तो ये शुगर का जो है वो कॉन्टर्ड फोर्स मिनी ब्रॉन्ज़र है ये, सॉरी ये ब्रॉन्ज़र है। उसके बाद मैंने जो है अपना एन वाई बे का जो मैंने अपने कंसीलर को जो मैं सेट कर लिया है। उसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का ये हाइलाइटर प्लस ब्लश है इसमें, तो इससे मैं जो है अपने वो अपने फेस पे ब्लश अप्लाई कर लूँगी, अपने थोड़ा सा नोज़ के ऊपर, अपने चिक एरिया पे। ये हाइलाइटर प्लस ब्लश है, इसमें हाइलाइटर भी है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे स्विस एंड ब्यूटी का जो है अपना लिप लाइनर लिया है। और क्योंकि आइज़ बहुत ज़्यादा बोल्ड रखी थी इसलिए लिप्स को मैं न्यूड करने की सोच रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा थोड़ी लाइट न्यूड लिपस्टिक मैंने लगाई है। और इसके बाद मैं यहाँ पे लिपस्टिक ले रही हूँ और लिपस्टिक के लिए मैंने ब्लू हेवन की वॉक फ्री लिपस्टिक ली है और ये बहुत अच्छा शेड है। इसकी कॉस्ट भी फिफ्टी सिक्सटी एट रुपीज़ कुछ समथिंग है, तो ये मैंने लगाया है। तो ये यहाँ पे फाइनल लुक है। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा है तो।